अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो के अंदर हम अपने general journal को कंटिन्यूसली लेके चलेंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया था, general journal बना लेने के बाद आपको Ledger account बनाना पड़ता है, जिसको आप टी अकाउंट भी कहते हैं। फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के अंदर उसको टी अकाउंट भी बोला जाता है, और जब आप सेकंड ईयर से ऊपर वाले लेवल पे आ जाते हैं, जैसे bba या bs, वहाँ पर उसको Ledger account बोला जाता है। सो टी अकाउंट की तरह ही Ledger account भी बनता है। अगर कोई फर्स्ट ईयर या सेकंड ईयर वाला बच्चा इस वीडियो को देख रहा है और जो bba या bs में है, तो वो ऑब्वियस सी बात है मुकम्मल एक Ledger account बनाएंगे। Ledger account को टी अकाउंट क्यों बोलते हैं, इसकी वजह यह है कि वो बिल्कुल टी की तरह नजर आती है, यानी कि बिल्कुल सेंटर में से उसकी एक लाइन खींची जाती है और एक यूं करके पूरी लाइन खींची जाती है। So that is called a T account. So ledger account और टी अकाउंट सेम ही है। अगर आपसे सवाल में पूछ ले कि भाई रिक्वायर्ड आ Ledger account या रिक्वायर्ड आ टी अकाउंट, सो उसका मतलब एक ही है। सो आप अगर टी लगा करके वो सवाल करो एक ही बात है, और अगर उसको प्रॉपर बना के उसका सवाल का जवाब दो तब भी एक ही बात है। लेकिन मैंने सारे accounts प्रॉपर करके बनाए हैं, जिसकी जर्नल एंट्रीज भी मैंने बनाई हैं और फिर उसका Ledger भी बनाया है। Because without general journal entries you will never make a ledger account, यानी कि Ledger account आप नहीं बना सकते general journal entry बनाने से पहले। सो आपको general journal बनाना पड़ेगा अपना Ledger account maintain करने के लिए या फिर बनाने के लिए, जो भी आप समझो उसको। So let's start the video और मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि किस तरीके से मैंने Ledger account बनाए और किस तरीके से आप बनाओगे। सो मैं आपको general journal entry से ले ले करके, अ, जो Ledger account है उसके अंदर एंट्रियां मैंने कैसे पुट की वो आपको मैं समझाऊंगा। So let's start the video. यहाँ पर आपको मेरा जर्नल शो हो रहा होगा, मैं एंट्रियां भी लगा दूंगा जो एंट्रियां आप पढ़ सकते हैं, और उसी तरीके से आप यूं करके जर्नल एंट्रीज बनाएंगे। सो मैं आज आपको जर्नल एंट्रीज एक्सप्लेन नहीं कर रहा, मैं आपको जस्ट जर्नल एंट्रीज से Ledger account बनाना सिखाऊंगा। एंट्रीज जैसे कि मैंने बताया मैं लगा दूंगा एडिटिंग के दौरान, आप वो एंट्रीज से जर्नल एंट्रीज बना लेंगे इजीली, और फिर उसके बाद आप अपना Ledger account बनाएंगे। इस तरीके से जर्नल एंट्रीज बनेगी। मैंने टू रिकॉर्ड किसी भी नहीं लिखा बिकॉज ये रफ काम था। ये रहा आ गया हमारा Ledger account. सो यहाँ पर हमने लिख लिया Ledger account, जिसको हम क्या बोलते हैं, known as T account. So हम उसको टी अकाउंट भी बोलते हैं और Ledger account भी बोलते हैं। अच्छा जी, हम लोग Ledger account बनाएंगे कैसे? अगर सवाल के अंदर उसने एंट्रीज दी हैं और रिक्वायरमेंट के अंदर लिखा है कि, अ, रिक्वायर्ड, अ, टी अकाउंट या फिर Ledger account और जर्नल एंट्रीज, तो आपको बनानी बनानी है। किस तरीके से बनाओगे? सबसे पहले आप जर्नल एंट्रीज बना लोगे।
ठीक हो गया। उसके बाद आप Ledger account बनाओगे। अच्छा जी, Ledger account स्टार्ट किस तरीके से करेंगे, वहाँ से हम आज अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। आपने जर्नल एंट्रीज बना ली, अब आपको क्या बनाना है, अब आपको Ledger account बनाना है। तो Ledger account बनाने के लिए आपको जर्नल एंट्रीज में से ढूंढना है कि पहली ट्रांजैक्शन या पहला वर्ड कौन सा लिखा हुआ है। सबसे पहला वर्ड लिखा हुआ है कैश, तो हमारे को कैश का अकाउंट बनाना है। ठीक हो गया, ये मैंने कैश का अकाउंट बना लिया। ये इसी तरीके से बनेगा, सबसे पहले डेट आ जाएगी, फिर पार्टिकुलर आ जाएगा, फिर पीआर आ जाएगा, फिर अमाउंट, फिर डेट, फिर पार्टिकुलर, फिर पीआर और फिर अमाउंट, और यहाँ पर सीआर, और यहाँ पर मैं जैसे कि मैंने कौन लिखा हुआ है डीआर। ठीक हो गया, बिकॉज इसकी शेप आप देख लें बिल्कुल टी पे, ये सेंटर की लाइन और ये बिल्कुल टी, बिल्कुल ये टी बना हुआ है, इसलिए इसको टी अकाउंट भी बोला जाता है। सो 1st year 2ndyear के अंदर अगर आप हैं तो सिंपल टी अकाउंट आप बनाएंगे, ये प्रॉपर बनाने की ज़रूरत नहीं है आपको, इंशाल्लाह आपके मार्क्स आ जाएंगे। अच्छा जी, सबसे पहले हमारे को कैश देखना है कि कैश कहाँ पर डेबिट है और कहाँ पर क्रेडिट हुआ है, ये हमारे को ढूंढना है। सो सबसे पहले मैंने क्या लिखा हुआ है, टू कैपिटल बिलाल चालीस हज़ार। ये मैंने कहाँ से लिखा है, ये मैंने इस तरीके से लिखा है कि यहाँ पर जो बिलाल का कैपिटल था उसके पास कैश कितना था, उसके पास कैश था चालीस हज़ार रुपये। सो मैंने फोर्टी थाउजेंड यहाँ पर लिख लिए। क्लियर हो गया। अच्छा जी, हमारे को दूसरा कैश की ट्रांजैक्शन ढूंढनी है। अब अक्टूबर तीन के अंदर कैश से हमारी कोई ट्रांजैक्शन हुई है, वट एवर वो डेबिट हुई है क्रेडिट हुई है, वो क्या हुई है, वो क्रेडिट हुई है। अब क्यों हुई है क्रेडिट, सप्लाई परचेज की थी। ठीक हो गया। सो तीन अक्टूबर को बाय सप्लाई कर दिया, सिंपल, यानी कि जो पैसा गया है क्यों गया है उसकी वजह लिख दी, सप्लाई की वजह से गया था। सो क्रेडिट वाली साइड में आप बाय लिखते हो और डेबिट वाली साइड में आप टू लिखते हो। जैसे कि यहाँ पर to capital Bilal, to service revenue, to service revenue, by rent expense. तो यहाँ पर बाय सप्लाईज, यानी कि सप्लाई की वजह से हमारे से सात सौ रुपये चले गए थे, बिकॉज वो ट्रांजैक्शन जो थी वो कैश की थी। अच्छा जी, आगे क्या लिखा हुआ है, आठ अक्टूबर को हम लोगों ने वट एवर वो एंट्री कोई सी भी थी हमने बना ली है। आठ तारीख को कैश आया कि नहीं आया, हाँ जी आठ तारीख को एक कैश की एंट्री हुई हुई है, कैश क्रेडिट हुआ हुआ है। क्यों हुआ हुआ है भाई, बाय ट्रक, आठ तारीख को बाय ट्रक की वजह से हमारा कैश क्रेडिट हुआ। ठीक हो गया। अच्छा जी, आगे कहाँ पर है कैश, मैं इस पर टिक मार्क लगा लेता हूँ। ये कैश हो गया हमारा, दूसरा कैश भी हो गया, तीसरा कैश भी हो गया। अच्छा जी, यहाँ पर इक्विपमेंट है, कुछ भी नहीं हुआ। यहाँ पर रेंट है, हाँ जी अक्टूबर अट्ठारह को रेंट एक्सपेंस हुआ था, कैश हम लोगों ने दिया था रेंट के बदले में। ठीक हो गया। सो यहाँ पर अक्टूबर अट्ठारह को बाय रेंट एक्सपेंस सात सौ पचास, समझ गए हो क्यों लिखे हैं सात सौ पचास, बिकॉज कैश से हम लोगों ने अपनी पेमेंट की थी रेंट की, सो इसलिए हमने क्रेडिट वाली साइड में लिखा बिकॉज कैश चला गया। अच्छा जी, तो रेंट वाले के ऊपर भी टिक मार्क लगा लेते हैं। अच्छा जी, 19 अक्टूबर को क्या हुआ है, कैश आया है, बिकॉज कैश डेबिट है। डेबिट एंड क्रेडिट आप लोगों को नहीं पता, so rules of account debit and credit मैं लगा दूंगा एडिटिंग के दौरान, और पिछली videos आप देख लें जर्नल एंड जर्नल से आपको समझ आ जाएगी। अच्छा जी, अक्टूबर 19 को कैश का रेवेन्यू आया है, किस मद में आया जी? सर्विस रेवेन्यू था, हम लोगों ने किसी को सर्विस दी थी। सो डेबिट वाली साइड पे कैश लिखा हुआ है, सो यहाँ पर भी टू सर्विस रेवेन्यू 1200, कितना था जी? 1200 था। सो ये हो गया हमारा। अच्छा जी, क्यों आया था वो वजह आपने यहाँ पर लिख लेनी है, सर्विस रेवेन्यू की वजह से आया था। अच्छा जी, यहाँ पर भी नहीं है कैश, यहाँ पर है कैश। अक्टूबर 23 को, अक्टूबर 23 को हम लोगों ने कैश दिया था, वेजेस एक्सपेंस, यानी कि तनख्वाहों का या कोई भी आप लोगों ने काम लिया था और उसका आपने मजदूरी दी थी, मजदूरी बेसिकली बोलते हैं वेजेस को। सो हम लोगों के पास से कैश गया था, कितना गया था? 4100। इसको हम क्रेडिट वाली साइड में लिखेंगे बिकॉज यहाँ पर भी ये क्रेडिट वाली साइड पे ही है। सो यहाँ पर 23 अक्टूबर, बिल्कुल 23 अक्टूबर, 23 अक्टूबर को हम लोगों ने 4100 रुपये वेजेस पे कर दी। ये आपने बताना है क्यों पे कर दी, वो आप लिखते हो यहाँ पर वेजेस की। यहाँ पर सिर्फ कैश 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 नहीं लिखोगे आप, यहाँ पर आप उसका बताओगे कि किस लिए दी थी। जैसे यहाँ पर रेंट की वजह से, वेजेस की वजह से, ट्रक की वजह से, सप्लाईज की वजह से, समझ गए हो या नहीं समझे? अच्छा जी, यहाँ पर वेजेस वाला भी हो गया हमारा। अब 25 अक्टूबर को क्या हुआ है, प्रीपेड इंश्योरेंस, यानी कि इंश्योरेंस वाले को पैसे दिए, क्रेडिट वाली साइड पे कैश आ गया क्योंकि हमने कैश दिया था। सो यहाँ पर देख लें क्या लिखा हुआ है मैंने, 25 अक्टूबर को बाय प्रीपेड इंश्योरेंस 2960 रुपये। ठीक हो गया जी। अच्छा जी, ये वाला भी हो गया हमारा। अच्छा जी, अक्टूबर 26 को क्या किया है, अ, क्या हुआ है, अकाउंट पेबल हुआ है और कैश क्रेडिट, अ, क्रेडिट वाली साइड पे हुआ हमारा कैश। ठीक हो गया। सो यहाँ पर अकाउंट कौन सी तारीख को हुआ है हमारा, 26 तारीख को हम लोगों ने किसी के पैसे दिए हैं। सो 26 तारीख को अकाउंट पेएबल हुआ है 2400 रुपये से। इज़ दैट क्लियर? अच्छा जी, इसके ऊपर भी हम टिक मार्क लगाते हैं। 28 अक्टूबर को क्या हुआ, सर्विस रेवेन्यू आया है, हमने किसी को सर्विस दी और पैसे हमारे पास आ गए। सो आ गए तो कहाँ पर लिखेंगे, डेबिट वाली साइड पे लिखेंगे टू सर्विस रेवेन्यू 1400। जी बिल्कुल 1400 ही लिखा हुआ है। अच्छा जी, आगे आ जाए हम लोग, और कैश की ट्रांजैक्शन कहाँ पर हुई है, तो और कैश की ट्रांजैक्शन 29 अक्टूबर को नहीं हुई और, अ, अगली 29 अक्टूबर को एक कैश की हमारी ट्रांजैक्शन हुई है जिसके अंदर हम लोगों ने कैश दिया है। किस लिए दिया, मस्कुलर एक्सपेंसेस थे हमारे भाई, तो 29 अक्टूबर को ये लिखा हुआ है और हम लोगों ने एक्सपेंसेस के थ्री तीन सौ तीस रुपये दे दिए। अच्छा जी, तीस अक्टूबर को कुछ हुआ है? जी बिल्कुल वेजेस पे की है। सो यहाँ पर हमने तीस अक्टूबर को वेजेस पे कर दी, ठीक हो गया। यहाँ पर बिलाल ने ड्राइंग की है, कैश निकाला है, कैश गया है, सो यहाँ पर ड्राइंग आ गई, ठीक हो गया जी। अब यहाँ पर हम लोगों ने साइडें देखनी है, कौन सी साइड ज़्यादा बड़ी है, डेबिट बड़ी है या क्रेडिट बड़ी है। अब यहाँ पर डेबिट साइड बड़ी हुई हुई है आपकी, ठीक हो गया। सो यहाँ पर इसका टोटल करके यहाँ पर लिख दिया आपने, और यहाँ पर भी ऑटोमेटिकली यही लिख दिया, जौन सी साइड बड़ी है उस साइड का टोटल दोनों तरफ आपने लिख दिया, सिंपल हो गया। क्रेडिट साइड ज़्यादा आ रही है तो यहाँ पर जैसे क्रेडिट का आ जाए टोटल हज़ार, तो हज़ार यहाँ भी लिखोगे, हज़ार यहाँ भी लिखोगे, ठीक हो गया, और फिर माइनस करोगे। अच्छा जी, यहाँ का जो हमारा डेबिट वाली साइड थी इसका टोटल बड़ा था, हमने टोटल यहाँ लिख दिया और यही हम लोगों ने यहाँ पर भी लिख दिया। अब इन सबको सात सौ से लेके ऑल द वे तीन हज़ार तक हमने इसको बयालीस हज़ार छः सौ से माइनस किया। बयालीस हज़ार छः सौ में से हम लोगों ने माइनस किया सात सौ, दस हज़ार, साढ़े सात सौ, चार हज़ार एक सौ, उनतीस सौ साठ, चौबीस सौ, तीन सौ तीस, four thousand three hundred, three thousand, और हमारा आंसर आ गया चौदह हज़ार सिक्सटी, यानी कि फोर्टीन थाउजेंड एंड सिक्सटी। ये हमारा आंसर आ गया, ये हमारा बैलेंस है जो हमारे पास अगले साल के लिए या अगले महीने के लिए होगा। Is that clear? अच्छा जी, अब हम आगे आ जाएं। हम अगला अकाउंट कैसे बनाएंगे जी? अगला अकाउंट हम बनाएंगे, जाहिर सी बात है अगली ट्रांजैक्शन को देख के। कैश हमारी हो गया, कैश अकाउंट हमारा बन चुका है। अच्छा जी, अब दूसरी ट्रांजैक्शन हुई है इक्विपमेंट की, तो हम लोग सिर्फ अब इक्विपमेंट का ही बनाएंगे। अच्छा जी, सबसे पहले इक्विपमेंट किसकी है जी? बिलाल के कैपिटल की इक्विपमेंट है ये, तो नाम तो बिलाल का ही लगेगा। किस साइड पे है? डेबिट साइड पे है। कितनी है? तीन हज़ार है। सो हमने इक्विपमेंट का बना लिया अकाउंट, ये हमने लिखा हुआ equipment account, debit credit date particular P R account date particular और पी आर अमाउंट। सो यहाँ पर बिलाल के कैपिटल की वजह से हमारी इक्विपमेंट कितनी थी? तीन हज़ार थी। सो हमने अपनी डेबिट वाली साइड पे तीन हज़ार लिख ली। अच्छा जी, और इक्विपमेंट ढूंढनी पड़ेंगी अब आप हमारे को। यहाँ पर इक्विपमेंट नहीं है, यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर है जी। ऑफिस इक्विपमेंट है पंद्रह अक्टूबर की। इक्विपमेंट जो हमारे पास आई है, आई है तो डेबिट वाली साइड पे लिखी हुई है। सो यहाँ पर भी हम अपनी डेबिट वाली साइड पे लिख लेंगे। किस वजह से आई है, क्या हमने उसके बदले कैश दिया? नहीं दिया जी, हमने उधार पे लिया। सो यहाँ पर टू अकाउंट पेएबल, समझ गए हो बात को। सो यहाँ पर पंद्रह सौ आ गया। वजह बतानी है नीचे आपको, यहाँ पर आने के बाद वजह बतानी है। जैसे कि यहाँ पर कैश है, सो कैश आप नहीं ठोकोगे, कैश किस वजह से आया वो ठोकना है आपको। सो वो कैश आया आपको सर्विस रेवेन्यू की वजह से। सो सर्विस रेवेन्यू जैसे हम लोगों ने यहाँ पर लिखा था, ठीक हो गया। तो अकाउंट पेएबल की वजह से हमारे पास कितने आ गए? पंद्रह सौ डेबिट वाली साइड में। अब ये दोनों हमने प्लस कर लिए, यहाँ पर तो कुछ है ही नहीं, बिकॉज हम लोगों ने सारी इक्विपमेंट ढूंढ लेनी है। इक्विपमेंट कहीं और लिखा हुआ है कि नहीं? नहीं लिखा हुआ जी। यहाँ पर लिखा हुआ है कि नहीं? नहीं लिखा हुआ इक्विपमेंट।
सो नहीं लिखा हुआ इक्विपमेंट कहीं पर भी। यहाँ पर भी हम लोगों ने ढूंढ ली, यहाँ पर भी हम लोगों ने ढूंढ ली। अब यहाँ पर तो हमने इक्विपमेंट लिख ली, इसके अंदर टोटल साढ़े चार हज़ार आ गया था, तो जाहिर सी बात है यही साढ़े चार हज़ार हम सामने लिखेंगे। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, क्रेडिट वाली साइड पे हम क्या लिखेंगे? सो क्रेडिट वाली साइड में हम लिखेंगे अक्टूबर इकतीस, यानी कि इकतीस अक्टूबर को बाय, मेरे पास वो मेरा पेन पता नहीं कहाँ चला गया है, बाय बैलेंस कितना हो जाएगा जी, पैंतालीस सौ रुपये। ये हमारे पास बैलेंस बच गया है, कब, इकतीस अक्टूबर को। ठीक हो गया, इकतीस अक्टूबर को इस बैलेंस का हम लोग इस्तेमाल लेंगे, ये बैलेंस बच गया हमारे पास। ठीक हो गया जी। तो जब भी आपके पास कुछ भी नहीं, ये इसलिए मैंने जानबूझ के फिल नहीं था किया कि अगर क्रेडिट वाली साइड पे सब आ गया, डेबिट वाली साइड पे वैसे अभी आएगा, ऐसी अभी accounts आएंगे, वहाँ पर मैंने ऑलरेडी लिखा हुआ है। सो अगर क्रेडिट वाली साइड पे टोटल आ जाए अमाउंट और डेबिट वाली साइड पे कुछ भी ना आए, सो जो इसका टोटल होगा वो तो यहाँ पर आएगा, लेकिन उसका जो बैलेंस होगा वो भी सेम टू सेम ऊपर आ जाएगा। ठीक है, आगे समझ आ जाएगी आपको। अच्छा जी, अगला अकाउंट हम क्या देख के बनाएंगे, इक्विपमेंट का अकाउंट हम बना चुके हैं। उसके बाद ज़ाहिर सी बात है बिलाल के कैपिटल का बनाएंगे, बिकॉज हम लोग बीच में से ही बना सकते हैं। पहले हम रेंट एक्सपेंस का बना लें, सप्लायर्स का बना लें, कोई इशू नहीं है। लेकिन मुद्दा ये है कि यूँ आप भूल जाओगे अगर बीच बीच में से बनाओगे, यूँ आप तमीज़ से आपको याद रहेगा। सो बिलाल का कैपिटल बनाते हैं, कैपिटल अकाउंट। सो यहाँ पर हम लोगों ने क्या लिख लिया जी, बिलाल का कैपिटल अकाउंट के हम लोगों ने हेडिंग डाल दी। अच्छा जी, यहाँ पर हम कैसे लिखेंगे बिलाल के कैपिटल? सो यहाँ पर सबसे पहले बिलाल का कैपिटल कितना है जी, फोर्टी थ्री थाउजेंड है। सो फोर्टी थ्री थाउजेंड किस तरफ है, क्रेडिट वाली साइड के अंदर है। सो बिलाल का जो यहाँ पर पैसा आया है ये कितना है, फोर्टी थ्री थाउजेंड क्रेडिट वाली साइड में। अब जैसे कि मैंने बताया कि उसका क्रेडिट किस वजह से है, उसकी वजह बतानी है आपको। तो वजह क्या है, उसका जो क्रेडिट है उसके अंदर कैश है चालीस हज़ार रुपये और उसके अंदर इक्विपमेंट है तीन हज़ार रुपये की। अब बच्चे यहाँ पर ये बोलेंगे कि भाई इसके अंदर तो ये दोनों चीज़ें लिखी हुई हैं डेबिट वाली साइड पे, क्रेडिट वाली साइड पे तो बिलाल है ना, बिलाल क्रेडिट वाली साइड में, कैश और इक्विपमेंट डेबिट वाली साइड में है। आप यहाँ पर इसको क्यों लिख रहे हो क्रेडिट वाली साइड में? सो यहाँ पर मैं बिलाल का कैपिटल बता रहा हूँ, यहाँ पर मैं कैश वाली ट्रांजैक्शन नहीं कर रहा, ना ही इक्विपमेंट कर रहा हूँ। मैं यहाँ पर उसका कैपिटल बता रहा हूँ कि उसका कैपिटल कहाँ कहाँ से इन्वेस्ट हुआ हुआ है। सो उसका कैपिटल की जो नेचर है वो है क्रेडिट। सो इसलिए हम लोग क्रेडिट वाली साइड पे ही लिखेंगे। हमने accounting की नेचर के हिसाब से चल रहे हैं। कैपिटल चूंकि क्रेडिट वाली साइड पे ही होता है, सो हम लोग क्रेडिट वाली साइड पे ही रहेंगे। अच्छा जी, उसके पास कैश कितना था, चालीस हज़ार था। इक्विपमेंट कितनी थी जी, तीन हज़ार रुपये की थी। टोटल कितना हो गया, फोर्टी थ्री थाउजेंड। यही सामने लिख देंगे, बिल्कुल सामने लिख देंगे। यहाँ पर इकतीस अक्टूबर आ गया, एक अक्टूबर को ये ट्रांजैक्शन, ये देखिए एक अक्टूबर को ये, और यहाँ पर महीने के एंड के अंदर ये हमारे पास बैलेंस बच गया। कितना जी बच गया, फोर थाउजेंड ओ, फो-, अ, 43,000 टोटल, यानी कि वही बचा, कोई कटौती हमारी नहीं हुई इसमें से। क्रेडिट को ही प्लस किया, वही टोटल यहाँ पर भी लिखा और वही ऊपर भी लिख दिया, बैलेंस हमारे को जो बच गया 31 अक्टूबर तक। यहाँ पर वैसे वैसे डेट लिख देना अच्छी बात है, नहीं लिखो तब भी कोई इशू नहीं है। अच्छा जी, अगला अकाउंट हम क्या देख के बनाएंगे? अगला अकाउंट हम लोग देख के बनाएंगे सप्लाईज। आ जाओ, सप्लाई के अंदर हम सबसे पहले फर्स्ट सप्लाई ढूंढेंगे। फर्स्ट सप्लाई हमारी कहाँ पर हुई है? सो यहाँ पर नहीं हुई, यहाँ पर नहीं हुई, यहाँ पर नहीं हुई, यहाँ पर हुई है। 3 अक्टूबर को ये सप्लाई हमारे पास आई थी डेबिट वाली साइड पे 700 से। सो यहाँ पर हमारी सप्लाई आ गई टू कैश, ठीक हो गया। यहाँ पर कितनी आ गई? 700 से, ठीक हो गया। यहाँ पर हमने कैश दिया था इसलिए हमने यहाँ पर टू कैश लिख दिया। अच्छा जी, उसके बाद हम अगली सप्लाई अपनी ढूंढ लेते हैं। अगली सप्लाई हमारी कहाँ पर हुई है? ये जी 22 अक्टूबर को हुई है हमारी सप्लाई, जो अकाउंट पेएबल यानी कि उधार पे चल रही है। सो यहाँ पर हमारी 22 अक्टूबर को टू अकाउंट पेएबल 2600 आ गया। सो इस दोनों को हम लोगों ने टोटल करना है, लेकिन उससे पहले हम देख लें कि क्या और सप्लाई हुई है कि नहीं हुई। सो और सप्लाई कहीं नहीं हुई, यहाँ पर भी सप्लाई कहीं पर नहीं हुई। सो हम लोगों ने डेबिट साइड प्लस कर ली और वही हम लोगों ने यहाँ पर भी लिख दिया, यानी कि 3300 हम लोगों ने टोटल यहाँ पर लिख दिया और यही 3300 हम लोगों ने क्रेडिट वाली साइड पे भी लिख दिया। अब यहाँ पर क्रेडिट वाली साइड का ना कोई भी रकम नहीं है, सो हम यहाँ पर बाय बैलेंस कर देंगे कितने से, 3300 से, बिकॉज ये हमारे पास बैलेंस बच चुका है 31 अक्टूबर के लिए। ठीक हो गया जी। उसके बाद हम लोगों ने अपना अलग, अ, अगला अकाउंट बनाना है। सो हम लोगों ने कैश का ही बना लिया, इक्विपमेंट का ही बना लिया, बिलाल के कैपिटल का ही बना लिया, सप्लाईज का ही बना लिया, डेबिट क्रेडिट जो भी सप्लाईज थी। कैश का तो ऑलरेडी हम बना चुके थे। अब हम बनाएंगे ट्रक का, 8 अक्टूबर से ट्रक का। सो जो जी हमारा जो ट्रक था उसकी वर्थ कितनी थी, ठीक हो गया। सबसे पहले हम लोगों ने ये चीज़ कंज्यूम कर लेनी है। सो हमारा जो ट्रक था वो 34,000 रुपये का था। सो हमारा जो ट्रक है उसके अंदर हम लोगों ने किस तरीके से अपनी ट्रांजैक्शनें की थी, ठीक हो गया। सो हम लोग यहाँ से देख लेंगे, ट्रक का अकाउंट हम लोग बना रहे हैं। सबसे पहले हमारा कैश गया था, ठीक हो गया। सो यहाँ पर 10,000 रुपये हमारा गया था क्रेडिट वाली साइड में, लेकिन यहाँ पर हम लोगों ने डेबिट वाली साइड पे लिखा है। ये क्यों लिखा है? जैसे कि मैंने आपको कैपिटल के टाइम पे समझाया था। कैपिटल वाला अकाउंट मेरा कहाँ गया? ये कैपिटल के अकाउंट मैंने आपको समझाया था कि कैपिटल था क्रेडिट में बिलाल का, ठीक हो गया, और ये कैश और इक्विपमेंट थी डेबिट में, लेकिन फिर भी हमने क्रेडिट में लिखी। क्यों लिखी? बिकॉज क्रेडिट, अ, जो कैपिटल है उसकी जो, जो नेचर होती है वो होती है क्रेडिट। सो नेचर की वजह से हम लोगों ने इसको क्रेडिट साइड पे लिखा था। अब जो ट्रक है उसकी नेचर है डेबिट, ठीक हो गया, उसकी नेचर क्रेडिट नहीं है। सो दैट्स वाई हम लोग यहाँ पर कैश टेन थाउजेंड डेबिट वाली साइड पे लिख रहे हैं। और दूसरी चीज़ कौन सी हुई है जी, दूसरी चीज़ हुई है नोट पेएबल ट्रक के अंदर हमारे। सो ट्रक के अंदर जो हमारा नोट पेएबल हुआ है वो भी आ जाएगा डेबिट वाली साइड के अंदर, बिकॉज ट्रक किस तरफ लिखा हुआ है। अगर ट्रक क्रेडिट वाली साइड पे होता सो इसको भी हम लोग क्रेडिट वाली साइड पे ही लिखते, ठीक हो गया। लेकिन हमारा जो ट्रक है वो डेबिट वाली साइड पे है, इसलिए हम इसको डेबिट वाली साइड पे ही लिखेंगे। मैं आपको एक और लॉजिक समझा देता हूँ। अब जैसे ट्रक है, ट्रक की ट्रांजैक्शन के अंदर पचास ट्रांजैक्शनें हैं, वो कंसीडर Ledger Account के अंदर एज अ डेबिट ही की जाएंगी, समझ गए हो। अगर कुछ क्रेडिट हुआ हुआ है सो वो क्रेडिट ही माना जाएगा, लेकिन हमारे को ट्रक देखना है वो कहाँ पर लिखा हुआ है। अगर ट्रक डेबिट में है तो सारी ट्रांजैक्शनें डेबिट, अगर ट्रक क्रेडिट में है तो सारी ट्रांजैक्शनें क्रेडिट होंगी, ठीक हो गया जी। सो ये क्योंकि ये अकाउंट ही ट्रक का बना रहे हैं, ट्रक के बीच में हम लोगों ने क्या क्या किया है, कैश दी है और नोट पेएबल इशू की है। सो हमारा ट्रक डेबिट वाले साइड में, इसलिए ये दोनों चीज़ें हम डेबिट वाले साइड में लिखेंगे। इसका टोटल दोनों तरफ और जो बैलेंस बच गया इकतीस अक्टूबर के लिए थर्टी फर्स्ट, ठीक हो गया जी। उसके बाद हम लोग अगला अकाउंट किस तरीके से बनाएंगे, ट्रक के अलावा हम लोग और कुछ ढूंढ लेते हैं, ट्रक का अगर कुछ और बाकी है तो। वैसे मैंने काम सारा करके रखा हुआ है तो और तो कोई होगा नहीं। अच्छा जी, ये ट्रक का एक्सपेंस है, ये एक्सपेंस है, ठीक हो गया। इसको ट्रक के अंदर नहीं डालना, वो ट्रक का अकाउंट था, ये ट्रक का एक्सपेंस है, इसका एक्सपेंस अकाउंट बनेगा। यहाँ पर हम लोगों ने ट्रक खरीदा, ये उसका बना रहे हैं, ठीक है। ट्रक के ऊपर जो खर्चा हुआ वो नहीं बना रहे। अच्छा जी, ट्रक होने के बाद हम लोग किसका बनाएंगे, जाहिर सी बात है हम लोग बना लेते हैं। यहाँ पर हम लोगों ने किसका बनाया हुआ है, सो ट्रक के बाद हम लोगों ने किसका बनाया हुआ है, अकाउंट पेएबल का, बिल्कुल ठीक बनाया हुआ है। और हम लोगों ने अकाउंट पेएबल का बनाना है। सो सबसे पहले हमने अकाउंट पेएबल का ढूंढ लिया, अकाउंट पेएबल ये लिखा हुआ है, नोट पेएबल को हमने नहीं देखना। सो अकाउंट पेएबल हमारा लिखा हुआ है और अकाउंट पेएबल का हमारा यहाँ पर आ चुका है। सो सबसे पहले हमने अकाउंट पेएबल को देखना है, अकाउंट पेएबल की पहली ट्रांजैक्शन कौन सी है। सो अकाउंट पेएबल की ये ट्रांजैक्शन है, ये क्यों हुई हुई है, ऑफिस इक्विपमेंट की वजह से। ऑफिस इक्विपमेंट हम लोगों ने उधार पे ली थी इसलिए हुआ है। सो यहाँ पर ये किस साइड पे, क्रेडिट साइड पे है। अब यहाँ पर देखा जाए तो ये तो डेबिट वाली साइड में लिखा हुआ है, लेकिन फिर भी हम क्रेडिट वाली साइड पे ही लिखेंगे। ये आगे पंद्रह अक्टूबर को हमारी इक्विपमेंट उधार पे जो ही है। अच्छा जी, ये इक्विपमेंट हमारी हो गई। उसके बाद हमारा ये हो रहा है अकाउंट पेएबल बाईस तारीख को, किससे, सप्लाई से। सप्लाईज हम लोगों ने उधार पे ली थी छब्बीस सौ रुपये से। सो यहाँ पर हम लोगों ने बाईस तारीख को बाय सप्लाईज छब्बीस सौ रुपये लिख दिया। अच्छा जी, इसके अलावा हम और अपनी अकाउंट पेएबल ढूंढ लेते हैं।
अकाउंट पेएबल ये हो रहा है, छब्बीस अक्टूबर को हो रहा है, किससे? चौबीस सौ से। ठीक हो गया, हमने किसी का उधार दिया था इसके अंदर। अकाउंट पेएबल नीचे हो गया तो डेबिट हो गया और कैश दे दिया तो क्रेडिट हो गया। सो एंट्रीज वैसे मैं अगेन लगा दूंगा आपको, जिससे आप जनरल एंट्रीज बना पाए। अच्छा जी, यहाँ पर हम आ गए और यहाँ पर हमने जो पेएबल था वो किस लिए हुआ था, वो कैश की वजह से हुआ था, तो टू कैश लिख दिया। अच्छा जी, चार सौ दस रुपये, सॉरी मैं आपको पढ़ाना भूल गया। सो यहाँ पर अकाउंट का आपका आया हुआ है फोर हंड्रेड एंड टेन रुपीज़। ये सब आप प्लस करके यहाँ पर लिखोगे और ये सामने वाली साइड पे भी ये लिखोगे और यहाँ से आप चौबीस सौ रुपये में से आप पैंतालीस सौ दस को माइनस करने के बाद जो आंसर आएगा लिख लोगे। अच्छा जी, उसके बाद हमारा कौन सा आ जाता है जी, उसके बाद हम लोग का ही बना हुआ है। अच्छा जी, नोट पेएबल यहाँ पर लिखा हुआ है, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था अकाउंट पेएबल अलग है, नोट पेएबल अलग होता है। ठीक हो गया, सो नोट पेएबल का अलग बन जाएगा। यहाँ पर हम लोगों ने जैसे कि नोट पेएबल का बना चुके हैं, अब नोट पेएबल यहाँ पर क्या हुआ हुआ है, नोट पेएबल यहाँ पर क्रेडिट हुआ हुआ है। ठीक हो गया, सो हमारे यहाँ पर नोट पेएबल आ गया, किस वजह से हो गया, वो हो गया यहाँ पर ट्रक हो गया। अब देखें यहाँ पर तो ट्रक डेबिट था, यहाँ पर तो ट्रक कहाँ गया, ये डेबिट हुआ हुआ है, हमारे को डेबिट वाली साइड पे लिखना चाहिए, लेकिन नोट पेएबल की जो नेचर है वो क्रेडिट है, सो इसलिए हम लोग उसको क्रेडिट वाली साइड पे ही लिखेंगे, बिकॉज हम नोट पेएबल का बना रहे हैं, ट्रक का नहीं बना रहे। ट्रक का बनाते तो इस तरीके से बनाते हैं, हम नोट सिर्फ नोट पेएबल का बना रहे हैं। सो इसका चौबीस हज़ार आ गया, क्यों आ गया जी, हम लोगों ने ट्रक खरीदा था उधार पे, बाद में देंगे। सो चौबीस का चौबीस आ गया, सामने वाली साइड पे भी चौबीस आ गया। अब यहाँ पर इकतीस तारीख को बैलेंस कितना बच गया, जाहिर सी बात है चौबीस बच गया हम लोगों के पास। सिंपल सिंपल एंट्री है जी। अच्छा, इसके आगे ये रह गई है थोड़ी सी, ये भी आपको अभी समझा दूं या फिर कल समझा दूं, बिकॉज काफ़ी लंबी हो गई है वीडियो। सो आई होप कि इसको मैं आपको कल की वीडियो में समझा दूंगा, rent expense, service expense, because ये दो दो ही हैं, ये कल की पाँच मिनट की वीडियो में इंशाल्लाह कंप्लीट हो कर देंगे। और इसके बाद अल्लाह आपका भला करे, Ledger account के बाद आपका होता है Trial Balance। सो हम इन्हीं सवाल का ही इन्हीं सवाल का ही कोशिश करेंगे Trial Balance बना लें। तो इसी के बाद यानी कि general journal के बाद आपका Ledger account, Ledger account के बाद यहाँ पर आपको मैं करवाऊँगा आपका Trial Balance इंशाल्लाह। सो इन्हीं सवालों में से ही, ताकि अगर आपको सिर्फ वो एंट्रियाँ इन फ्यूचर आप अगर वो एंट्रीज़ में से general journal, Ledger account और Trial Balance सीखना चाहो तो सिर्फ उन्हीं एंट्रियों से आप ये तीनों चीज़ें सीख लोगे। सो आई होप कि आज की ये वीडियो आपको समझ आई होगी और इन्फॉर्मेटिव भी लगी हुई होगी। और अगर मेरे से कोई गलती हो गई तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। और ये जहाँ तक बात रहेगी बकाये की Ledger account की, सो ये हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर कवर अप कर लेंगे। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।